हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता, आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको क्लास 12 का जो लास्ट ईयर का physical education का पेपर जो आया था उसका एक सेट सेट नंबर चार आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। क्वेश्चन पेपर नंबर कोड है 75। बच्चों, ये क्वेश्चन पेपर मैं इसलिए आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बच्चों को physical education में प्रॉब्लम ये होती है कि how to attempt the questions उनको नहीं पता चलता। ठीक है, तो इससे पहले कि ये मैं क्वेश्चन पेपर को आपको दिखाऊं, आपको एक बार पहले ये बता देता हूं कि इसकी जनरल इंस्ट्रक्शंस क्या हैं। इस बार का पेपर देने से पहले, आपको प्री बोर्ड भी देने से पहले एक बार इन सबको समझना बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चंस आपको पांच सेक्शन में आएंगे। 37 टोटल क्वेश्चंस थे पिछली बार। सेक्शन ए के एक से अठारह एक मार्क्स वाले क्वेश्चन थे और सारे कंपलसरी थे। ओके जी, सेक्शन बी में 19 से 24 क्वेश्चन नंबर दो मार्क्स वाले हैं, 60 से 90 नंबर के लिखने हैं, वर्ड्स तक लिखने हैं, 60 से 90 वर्ड्स तक लिखने हैं और कोई पांच अटेम्प्ट करने हैं आपको। ठीक है जी, और सेक्शन सी में consist of question number 25 to 30 carrying three marks each and are very मतलब शॉर्ट टाइप आंसर हैं और वो 100 से 150 वर्ड तक लिखने हैं और कोई पांच उनमें से अटेम्प्ट करने थे। Section D, it consist of 31 to 33 question number carrying 4 marks each and case studies हैं। ठीक है जी, और ये केस स्टडीज इंटरनल चॉइस इनकी अंदर ही है, पर ये करने सारे ही हैं आपको। सेक्शन सी ई क्या कह रहा है कि consist of question 34 to 37 carrying 5 marks and are long answer type and shouldn't exceed 200 से 300 वर्ड्स, अटेम्प्ट एनी थ्री। ठीक है जी, इसमें तीन करने हैं। तो बच्चों, अभी आपको मैं एक चीज़ बता दूं, सबसे पहले आप एक लेटेस्ट जो आपका 2023-24 का सिलेबस है उसको ज़रूर कंफर्म करें, अपने सब्जेक्ट टीचर से, अपनी क्लास से या सीबीआई की वेबसाइट से चेक करें। ठीक है, एक तो सिलेबस चेक करें, दूसरा लास्ट ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व, जैसे जो ये है मेरे पास, अगर इसके अलावा कोई और सेट भी है आपके पास तो उसको भी आप सॉल्व ज़रूर करिए। बच्चों, ये आपके लिए करना बहुत ज़रूरी है। और मॉडल टेस्ट पेपर्स जो भी आपको ऑनलाइन मिल रहे हैं, मॉडल टेस्ट पेपर यदि इसके आपको स्कूल में भी करवाए जा रहे हैं या cbse की साइट पे भी अवेलेबल है, C B S E dot nic dot in पे अवेलेबल है, वहाँ से उसको देख के सॉल्व कर लीजिए। ठीक है जी, बट इसको सीरियसली लीजिए क्योंकि ये नो डाउट जो पेपर है आपका वो 70 मार्क्स का है, बट ये भी एक आपका मेन सब्जेक्ट है। ठीक है, काफ़ी बच्चों को जो अपने मेन सब्जेक्ट्स जैसे वो साइंस वाले हैं या कॉमर्स वाले हैं या ह्यूमैनिटीज़ वाले हैं, बाकी सब्जेक्ट्स पे तो तैयारी कर लेते हैं, इसके लिए वो टाइम उनको नहीं मिल पाता ढंग से। तो अभी ये थोड़ा सा टाइम रह गया, इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए, सबसे पहले सेक्शन ए की बात करते हैं। इसमें क्वेश्चन आ रहा है, सारे क्वेश्चन आपको पता है, मैंने पहले भी बताया, कंपलसरी है, आपको एक आसन आइडेंटिफाई करना है। ठीक है जी, और ये ऊपर वाला क्वेश्चन है, नीचे question for visually impaired candidates के लिए उसने ये बताना कि dash pose is like cobra, वो कौन सा बताना है आपको, ठीक है। ये आपके लिए नॉर्मल बच्चों के लिए नहीं है, विजुअली इम्पायर्ड स्टूडेंट कैंडिडेट्स को करना है, और जो बच्चे विजुअली देख सकते हैं वो ये ऊपर वाला क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे, ठीक है जी। और उसके बाद आप जैसे देख पा रहे हो, ये देखिए कि एक पेज हिंदी में भी है और एक इंग्लिश में भी है। अगर आपका इंग्लिश मीडियम है तो आप इंग्लिश पे आ जाएंगे, अगर हिंदी है तो आप इस पेज को सामने रख के क्वेश्चंस देखते जाइए। तो ये हिंदी वाले बच्चे भी एक बार क्वेश्चंस देख लो किस तरीके के क्वेश्चन आए हैं। तो बच्चों आप इस वीडियो को स्लो करके पॉज करके भी अपने इस वीडियो को देख सकते हो और क्वेश्चन की सेंसिटिविटी को अंडरस्टैंड करिए, किस चैप्टर में से आया है, क्या आंसर है। तुक्के मारने वाली बात नहीं है कि ये इसको जैसे किसी भी तरीके से अटेम्प्ट कर दोगे वैसा मत करना, ठीक है। क्वेश्चन की सेंसिटिविटी देखिए, उसकी ग्रेविटी देखिए, वो किस चैप्टर में से है, कितने चैप्टर में से क्या कवर कर रहा है, ठीक है, उसको अंडरस्टैंड करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जब तक आपको यही अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी ये किस चैप्टर में से है तो आपके लिए फिर दिक्कत आ जाएगी। आप फिर वो 30-40 मार्क्स तक, 70 में से 30-40 मार्क्स में आप सिमट जाओगे, जबकि आपको इसमें बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो अगर ढंग से आप इसको थोड़ा सा पढ़ लो तो, ठीक है जी। तो ये जो क्वेश्चन है ये देखिए, ये हिंदी मीडियम में भी जैसे मैंने आपको बताया, तो आपके हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी ये आसान है, तो उनको भी तैयारी करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये देखिए, ये सारे क्वेश्चंस आपको डेफ ओलंप-, डेफ ओलंपिक गेम्स कब ऑर्गेनाइज हुई थी ईयर में, ठीक है जी, ये सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर्स देने हैं, ठीक है बच्चों। ओके, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये क्वेश्चंस आगे आगे ब बा के, ठीक है, इनमें से कोई पांच के उत्तर देने हैं। आप अच्छे तरीके से क्वेश्चन अंडरस्टैंड करिए, ठीक है जी। ओके, तो अब ये देखिए, ये बी पार्ट में ये कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं, briefly explain two factors determining endurance, understand the goal setting क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी क्या है, ठीक है, elucidate the four types of fractures क्या हैं, ठीक है। तो आप जब तक बुक्स को अच्छे तरीके से नहीं पढ़ोगे, अपने कोर्स को नहीं देखोगे, तो बच्चों ये आपको दिक्कत रहेगी, ठीक है। ये सारा कुछ आपको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। नो, कभी ब-, काफ़ी बच्चे सोचते हैं ये तो बेसिक सी चीज़ें हैं, ये तो हम ऐसे ही कर लेंगे। नहीं बच्चे, ऐसे करने में आपको फिर बड़ी दिक्कत आती है, आप अच्छे मार्क्स स्कोर करने से रह जाते हो, ठीक है। तो यदि आप चाहते हो कि आप ओवरऑल 90% या 95% से ऊपर जाना चाहते हो तो physical education को भी सीरियसली लीजिए और इसके जितने भी क्वेश्चंस हैं, अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है फॉर विजुअली इम्पायर्ड कैंडिडेट्स के लिए, नॉर्मल बच्चों ने ये करना है, ठीक है जी।
मतलब जो देख सकते हैं उन बच्चों ने ये करना है, जो विजुअली इम्पायर्ड हैं उनके लिए ये वाला क्वेश्चन है। Explain the responsibilities of any four committees required to organise a sports event. ठीक है जी, तो ये आपको क्वेश्चंस करने हैं। ये थर्टी सेकंड क्वेश्चन है। अगेन ये नीचे क्वेश्चन वो आ गया विजुअली इम्पायर्ड वाला, तो ये क्वेश्चंस आपको ध्यान से देख के अंडरस्टैंड करने हैं, कौन सा क्वेश्चन आपके लिए कौन सा आपके लिए नहीं है। इसीलिए इन क्वेश्चन पेपर्स को बिफोर एग्जामिनेशन देखने का, समझने का, मॉडल टेस्ट पेपर को सॉल्व करने का यही लॉजिक या ऑब्जेक्टिव होता है, ताकि आपको एक बार फील आ जाए, क्वेश्चन पेपर की फील आ जाए कि क्वेश्चन पेपर होता कैसे है, किस तरीके से आता है। ठीक है जी। अब इंग्लिश मीडियम वाले यदि बच्चे हैं तो आपके लिए भी ये दिक्कत ये रहती है कि एक पेज हिंदी का, एक पेज इंग्लिश का, और सेम दिक्कत हिंदी वालों को भी रहती है। तो आपको फटाफट क्वेश्चन पेपर को अंडरस्टैंड करना है, अपने क्वेश्चंस को पढ़ने हैं। ठीक है, कई बार आपको लगता है कि आप हिंदी से भी देख के क्वेश्चन को समझ लेते हो, पर ये तो सिर्फ वही बात हुई ना कि यदि आपने अच्छे से नहीं पढ़ा होगा तभी आपको हिंदी में उसको पढ़ने की ज़रूरत पड़ रही है। अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको हिंदी वाले सेक्शन को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप वैसे ही क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हो। देखो बच्चों, ये फिर वो क्वेश्चन आ गया फॉर विजुअली इम्पायर्ड कैंडिडेट्स का, तो ये क्वेश्चन भी आपको बड़े ध्यान से अटेम्प्ट कर रहे हैं, कौन सा पोर्शन आपके लिए है, कौन सा आपके लिए नहीं है। ठीक है बच्चों, तो ये सेंसिटिविटी को अंडरस्टैंड करना है आपको। तो इसलिए मैं आपको एक बार फिर कह रहा हूँ कि इन पेपर में जोर लगा दीजिए, इस बार कोई भी कसर मत छोड़िए और प्री बोर्ड को सीरियसली अटेम्प्ट करिए, क्योंकि प्री बोर्ड एक वो तरीका है, एक वो रीज़न है जिससे आप अपनी तैयारी का लेवल देख सकते हो, एक तरीके से अपनी लेवल ऑफ तैयारी देख सकते हो कि किस तरीके से आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है फाइनल एग्जामिनेशन को लेके। और यदि उसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि प्री बोर्ड में आप उतना अच्छा स्कोर नहीं कर पाए तो let down नहीं होना, आपने और मेहनत करनी है। और यदि अच्छे नंबर आ गए हैं तो कंसिस्टेंटली परफॉर्म करते रहने के लिए बस ये दो तीन महीने की बात है, लगे रहो तो आपके स्कोर अच्छा आएगा ही आएगा फाइनल में। So wishing you good luck. मैं इस वीडियो को यहीं कंक्लूड करता हूं। I hope कि आप मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। physical education को इग्नोर मत करिए। Wishing you good luck, happy learning.